NEET 2023 में हर बच्चे का सपना है कि वो बेहतरीन से बेहतरीन मार्क्स लेकर के आए, अच्छे से अच्छा करे जिसके साथ उसका ड्रीम कॉलेज में उसका सिलेक्शन हो जाए। बेहतरीन मार्क्स लाने का मतलब यहाँ पर सिंपल सा हो जाता है कि अगर 720 मार्क्स की हम बात करें तो 720 ओवरऑल मार्क्स होता है जो भारत में, पूरे इंडिया में एक या दो टॉपर का होता है। लेकिन अगर 650 प्लस भी मार्क्स आ जाते हैं तो हम अच्छे कॉलेजेस तक ज़रूर पहुँच पाते हैं। सो, बच्चा लोग, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही बताऊंगा कि सब्जेक्ट वाइज study tips क्या होगा। अभी हाल ही में मैंने तीन या चार दिन पहले ही वीडियो को मैं स्टार्ट करूँ उससे पहले मैं सवाल पूछना चाहूँगा कि दो तीन दिन पहले ही मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने कहा था सिक्स थर्टी सोच। आप में से बहुत सारे बच्चों ने वो वीडियो देखा, कमेंट भी किया। बहुत सारे बच्चों ने कहा कि सर ये वीडियो देखने के बाद हम मोटिवेट जरूर हुए, तो उसके लिए दिल से शुक्रिया। बट जिन बच्चों ने नहीं देखा है, मैं चाहता हूँ कि आप वो वीडियो जरूर देखिए, बिकॉज उसमें मैंने आपको यही समझाया कि जो लोग रोते रहते हैं ना कि सर टाइम ही नहीं मिलता है, हम कैसे करें, हमें तो समझ में ही नहीं आ रहा है, आ, हमारे पास तो सर टाइम ही नहीं बचता है, हम ट्यूशन जाते हैं उसके बाद फिर पता नहीं चलता, टाइम चला जाता है। तो मैंने उसके अंदर यही बताया बच्चा लोग कि कैसे 630 घंटे आपके पास में है और अगर आप ये 630 घंटे सही तरीके से यूटिलाइज़ कर गए तो दुनिया की कोई भी ताकत नहीं है जो आपको बेहतर मार्क्स लाने से रोक सके। सो हेलो बच्चा party, this is your educator Sachin Upadhyay, your Baba SSP, बड़ा भाई चीकू भैया, बहुत प्यार से आप लोग कहते हो। And welcome to SSP, the finest and the easiest way to learn the concept of the channel and the place where you can feel the physics and then you realize that you are in ishq mohabbat with the physics. मुझे पता है कि आज मैं जो बताऊंगा उसमें से बहुत सारी बातें आप लोगों को लगेगा कि यार सर ये तो हमें पता है, लेकिन कई बार क्या होता है कि जब आप अपने बड़े भाई से सुनते हो, अपनी फैमिली के किसी क्लोज मेंबर से सुनते हो, तो हो सकता है कि आप गलत डायरेक्शन में जा भी रहे हो तो भी आपको लगेगा कि नहीं यार ये चीज़ तो मुझे करनी है। कुछ ऐसी बेसिक बातें बच्चा लोग जो हम सब लोग जानते हुए भी कुछ गड़बड़ कर जाते हैं। क्या study tips मैं आप लोगों को आज देने वाला हूँ, फटाफट आप लोगों को बताता हूँ। और आज फिजिक्स के बारे में बात करूँगा, केमिस्ट्री के ऊपर भी बात करूँगा और आपकी बायोलॉजी के ऊपर भी बात करूँगा। मुझे पता है बहुत सारे बच्चे सोचेंगे कि बाबा एसएससी पहली बार बायो के बारे में बोलने वाले हैं, लेकिन नहीं बच्चा, इतने सालों का एक्सपीरियंस है तो हम जानते हैं कि कैसे उसे टैकल करना है। तो आइए चलिए बात करते हैं। मैंने यहाँ पर कुछ पॉइंट्स आप लोगों के लिखे हैं। देखिए, जब बात फिजिक्स की आती है तो बहुत सारे लोगों को लगता है कि एनसीईआरटी नहीं करना है। नहीं, मैं मैं बिल्कुल कहूँगा कि एनसीईआरटी आपको नहीं करना है, लाइन बाय लाइन नहीं करना है, लेकिन एनसीईआरटी का एक भी कॉन्सेप्ट आपका छोड़ना नहीं है। पिछले दस साल का पेपर आप उठा करके देखिए, अगर सौ प्रतिशत में मैं बात करूँ तो दस प्रतिशत सवाल ऐसे होंगे जो दो या तीन फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन सवाल नीट आपका पूछता है, एनटी आपका पूछता है, लेकिन बाकी तमाम क्वेश्चन वो सिंगल फार्मूला बेस्ड ही पूछता है। यानी जिन बच्चों को इलेवेंथ क्लास का, ट्वेल्थ क्लास का पूरे फॉर्मूले का तरीका याद है, पूरा फॉर्मूला याद है और उस फॉर्मूले से आपने एक एक न्यूमेरिकल, उससे रिलेटेड एक एक पैटर्न किया है, इन शॉर्ट अगर आपने कॉन्सेप्ट किया है तो आप फिजिक्स में आराम से एक सौ अस्सी में से एक सौ चालीस, एक सौ पचास तक पहुंच जाओगे, अगर ये है तो, और वो तभी हो पाएगा जब आप एनसीईआरटी के सारे कॉन्सेप्ट को बच्चा लोग कंठस्थ कर गए हो। इसलिए मेरा सबसे पहला पॉइंट ये है कि reading NCERT text book of physics and module और a book like H C Verma. अब यहाँ पर हमने एच सी वर्मा साहब को मेंशन जरूर इसलिए किया है क्योंकि अगर आपके पास में कोई अच्छी मॉड्यूल है तो बहुत बेहतरीन बात है। आप में से बहुत सारे बच्चे, जी हाँ बच्चा, तो मैं बात कर रहा था कि एच सी वर्मा किताब जैसी मॉड्यूल, अब आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स किसी न किसी ऑफलाइन कोचिंग क्लास का हिस्सा हैं, आप ऑनलाइन बहुत सारी वीडियोस देखते हैं, मेरे ही लेक्चर्स फॉलो करते हैं, तो जो मैं पढ़ाता हूँ, जो मॉड्यूल आपके पास मिलते चले जाते हैं TELEGRAM से, जिन बच्चों को नहीं पता मैं बता दूँ, पहली बार जो देख रहे हो कि यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म पर प्रचंड बैच करके फ्री में नीट वाले बच्चों के लिए पढ़ाया जा रहा है, और ऐसे तमाम बहुत सारे सेशंस हैं जो आप लोगों के लिए हमेशा हमेशा के लिए फ्री हैं, उन्हें आप देख सकते हैं बच्चा लोग, और उसके सारे नोट्स TELEGRAM पर मिलते हैं। तो आपको एक ऐसी किताब, एक ऐसी मॉड्यूल हमेशा रखनी चाहिए। और अभी भी हमारे पास अच्छा खासा समय है, बंचेस ऑफ द टाइम है, 630 सोच, 630 घंटे हैं बच्चा। अगर आपने सही तरीके से 630 घंटे दे दिए तो फिजिक्स आपके पास पहुंच जरूर जाएगी। उसके बाद है बच्चा, एब्सोल्यूट क्लैरिटी फिजिक्स के अंदर तब आती है जब आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं। जितना ज़्यादा आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस करिएगा बच्चा लोग, उतना ज़्यादा आपके लिए बेनिफिट है। इसीलिए आप कोशिश करो कि जब आप कॉन्सेप्ट को कंप्लीट करते हो तो उसके साथ साथ क्वेश्चन की भी प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करिए। एग्जाम्पल के तौर पर अगर आपने रिवर बोट प्रॉब्लम सॉल्व कर लिया है, रिवर बोट प्रॉब्लम का कॉन्सेप्ट आपने देख लिया है, तो अब ये मैंडेटरी है कि आप रिवर बोट प्रॉब्लम के कम से कम 7 से 8 क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लीजिए। बेहतर और होगा कि अगर आप उसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को अगर आप करते हो, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको और भी ज़्यादा बूस्ट करेगा। साथ ही साथ बच्चा लोग, आप लोगों को हमेशा कॉन्सेप्चुअल प्रॉब्लम्स पर ध्यान देने चाहिए। यहाँ पर प्रैक्टिस में मैंने ये थोड़ा सा शॉर्ट में लिखा हुआ है, अगर आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं तो प्रैक्टिस कॉन्सेप्चुअल प्रॉब्लम, जितना ज़्यादा आप कॉन्सेप्चुअल प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे उतना बेहतर आपका स्किल सेट होता चला जाएगा फिजिक्स के अंदर, खास करके तब जब बच्चा लोग रोते रहते हैं कि हमारा न्यूमेरिकल अच्छा नहीं हो रहा है, हमारा न्यूमेरिकल अच्छा नहीं हो रहा है, इसके लिए आपको कॉन्सेप्चुअल प्रॉब्लम्स पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। एंड एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो पहली बार शायद होगा कि मैं आपको बताने जा रहा हूँ, and that is be careful about negative and positive signs during the problem solution of physics. Most of students ये गलती करता है, जब आप न्यूमेरिकल को सॉल्व करते हो तो जल्दबाजी में नेगेटिव साइन पॉजिटिव साइन पर ध्यान नहीं देते, और फिजिक्स में वही नेगेटिव पॉजिटिव साइन की वजह से आपके मार्क्स चले जाते हैं, आपके मार्क्स चले जाते हैं, इन शॉर्ट कि आपके वो कट जाते हैं, मार्क्स चले गए यानी कि आपका रैंकिंग पीछे चला गया। और यहाँ तो एक एक मार्क्स पर रैंकिंग इतनी तेज़ी से गिरती है कि पूछिए मत, राइट। चलो, तो ये फिजिक्स की कुछ पॉइंट्स जहाँ पर मैंने आपको बताया एनसीईआरटी से रिलेटेड बातें, मॉड्यूल रखिए एक अपने पास, कॉन्सेप्चुअल प्रॉब्लम्स करिए, जितनी ज़्यादा हो सके उतनी क्वेश्चन की प्रैक्टिस करिए। मैं एक वीडियो भी बना दूंगा बच्चा लोग जहां पर मैं आपको बता दूंगा कि कौन सी बुक अगले 5-6 महीने तक आपको स्ट्रिक्टली फॉलो करनी, स्ट्रिक्टली फॉलो करनी चाहिए, राइट। बिना सोच, बिना किसी परेशानी के वो बुक आपको पढ़ना ही चाहिए।
चलिए आइए अब बात करते हैं केमिस्ट्री के ऊपर। थोड़ा यहाँ पर मैंने कुछ ज़्यादा ही केमिस्ट्री के फंडामेंटल पॉइंट्स लिखे हैं, लेकिन जो मेरी समझ है, कुछ मैंने और रिसर्च किया उसके बेसिस पर यहाँ पॉइंट्स लिखे हैं। तो केमिस्ट्री के अंदर जो बातें मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसको बहुत ध्यान से देखना। Focus on fundamental concepts, it will be easy to memorize the other stuff. हम केमिस्ट्री को क्या करते हैं, कभी-कभी रटने की कोशिश करते हैं। बहुत सारी जगह पर केमिस्ट्री में रट्टा मारने वाली सिस्टम है। <laughs> अब फिजिक्स का टीचर हूँ ऐसा बोल रहा हूँ तो हो सकता है कि आप लोग मुझे बोलेंगे कि अरे बाबा एसएसपी तो फिजिक्स पढ़ाते हैं, इसलिए केमिस्ट्री के अगेंस्ट बातें कर रहे हैं, but it's not like that. The reality is कि अगर आप फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करते चले जा रहे हो केमिस्ट्री के अंदर तो बाकी की चीज़ें आपके लिए बहुत आसान हो जाएंगी। उसके बाद बच्चा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का नाम बहुत बार आता है सामने, तो organic chemistry requires deep understanding. Organic chemistry के अंदर थोड़ी सी डीप अंडरस्टैंडिंग की आवश्यकता होती है। उसके लिए आपको बच्चा एनसीईआरटी को सबसे पहले करना चाहिए एकदम बढ़िया से, एंड then उसकी मैकेनिज्म को अच्छे से समझ लो, और कुछ एक्सेप्शंस उसके अंदर होते हैं जिन्हें आपको याद करना होगा, and some are named reaction, practice them well. जितना ज़्यादा आप एनसीईआरटी के माध्यम से होते हुए चलेंगे ना, केमिस्ट्री में बेहतर से बेहतर मार्क्स लाने की कगार पर आप हैं। वहीं फिजिक्स में अगर मैंने पहले कहा कि एनसीईआरटी के कॉन्सेप्ट आप पढ़िए, मैं केमिस्ट्री में कहूँगा कि लाइन बाय लाइन जाइए, क्योंकि ये ऑर्गेनिक केमिस्ट्री वाला डिपार्टमेंट है या बाकी का जो डिपार्टमेंट है केमिस्ट्री के अंदर, वहाँ से question directly line by line आ जाते हैं आपके एनसीईआरटी से। And the next point is physical chemistry. इसके लिए आपको read a chapter from NCERT, again NCERT, आपके पास में ट्यूशन क्लास के कुछ नोट्स हैं तो आप वो देख सकते हैं, कोचिंग के अच्छे खासे पैकेज देख सकते हैं। Once you done with all, अगर एक बार आप सब कुछ कंप्लीटली अच्छे से कर लेते हैं, so write down all the equations in a notebook for a speedy reference while solving the problem. Chemistry को पढ़ने का एक और यहाँ पर तरीका बताता हूँ। जब आपने आपका कोचिंग मॉड्यूल देख लिया, या आपने कोई स्टडी पैकेज रखा है आपने उसको देख लिया, या आपने क्लासेस किसी टीचर की पढ़ ली, तो उसके ना कुछ पॉइंट्स बनाते चले जाइए। ये केमिस्ट्री में नहीं, ये, ये आपको फिजिक्स में भी अप्लाई करना चाहिए। मैं तो कहता हूँ बायो के अंदर भी आप अप्लाई करो कि उसके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसको आप लिखते चले जाओ, बिकॉज बहुत सारी चीज़ें ना मेमोराइज करनी पड़ती है। साथ साथ में पढ़ते पढ़ते जब आप लिखने की आदत डालिएगा तब दुनिया की कोई ताकत नहीं है कि आपको बेहतर मार्क्स लाने से रोक सके। उसका रीज़न है, आप जब पढ़ रहे हैं लिख रहे हैं तो वो आपको याद होता चला जाएगा, right. So that is very very important point. Complete NCERT thoroughly and you will get your basic footing in the inorganic chemistry. पूरा कंप्लीट इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री बच्चा पार्टी, कंप्लीट एनसीईआरटी, और डेफिनेटली आपके चांसेस बढ़ जाते हैं। Make a practice note for each chapter, हर एक चैप्टर के लिए आपको प्रैक्टिस नोट भी बनाना चाहिए। तो ये बात हो गई हमारे फिजिक्स की, बात हो गई हमारे केमिस्ट्री की। आइए एंट्री मारते हैं बायोलॉजी के लिए। तो देखिए बायो के अंदर आपके बड़े भाई एसएसपी क्या बताते हैं। बायोलॉजी की बात अगर हम बात करें बच्चा लोग, तो बायोलॉजी के लिए जो बैकबोन है वो ऑफ कोर्स आपका एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक है। आप ऐसी हैबिट बनाइए कि डेली आपको एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक पढ़ना ही पढ़ना है बायोलॉजी के अंदर, डेली।
It should be a habit. और अगर आपका ये हैबिट है तो बहुत अच्छी बात है, अरे हैबिट नहीं है तो फिर ऐसी हैबिट बनाइए कि कैसे आप डेली बेसिस पर बायोलॉजी पढ़ने वाले हैं आपके एनसीईआरटी से, right. Keep an eagle eye on all the diagrams, that is very very important point जो मैंने यहाँ पर मेंशन किया। एक बार फिर से करता हूँ, आप जरा देखिएगा कि आपको बाज की तरह से नजर रखनी है। ईगल माने बाज ही होता है ना, हाँ सही है, ठीक है। So keep an eagle eye on all the diagrams, data, contribution of scientist along with the years and learn everything given in the book. किताब के अंदर जो कुछ भी दिया हुआ है साइंटिस्ट के नाम के साथ, आ, उसके ईयर के साथ, आ, उसके डायग्राम के अंदर जो डेटा होता है कि ये फेफड़ा है, ये आंतें हैं, ये रुधिर है, ये धमनी है, ये सिरा है। सॉरी बच्चा लोग, इंग्लिश वाले वो टर्म्स मुझे नहीं पता होंगे, just a kind of fun apart from that, so I really sorry for this. तो वो सारी चीज़ें आपको एनसीईआरटी बायोलॉजी की किताब पढ़ते वक्त ध्यान रखनी है। During reading any module write down. तो जब भी आप कोई भी मॉड्यूल पढ़ रहे हो तो अगेन यहाँ पर भी वही चीज़ें हैं कि इसे आप लिखते चले जाएं। मैं तो कहूँगा फ्लैश कार्ड का यूज़ करिए। कितने बच्चों को पता है फ्लैश कार्ड? कमेंट सेक्शन में बता देना, जिन बच्चों को नहीं पता मैं बता दूँ फ्लैश कार्ड क्या होता है कि आप ना पहले एक डायग्राम बना लो, एक पेज लीजिए, उस पर डायग्राम बनाइए फिजिक्स का, जैसे ह्यूमन हार्ट का बना, और उसके ऊपर एरो कर दो और फिर पीछे उसका आंसर लिखो कि फर्स्ट वाला लाइन, सेकंड वाला थर्ड, थर्ड सेकंड का नाम ये है, थर्ड का नाम ये है, फोर्थ का नाम ये है, और अपने आप से वो क्वेश्चन को, अपने आप से वो सवाल पूछो। ये एग्जाम के टाइम तक ऐसी हैबिट ना आपको सारी चीज़ें याद करवा देगी, आपके दिमाग के अंदर सब एकदम मेमोरी कार्ड के अंदर दुरुस्त तरीके से आ जाएगा। Important information like vocabulary, terminology, process diagram, concept summary and explanation, सब कुछ जब आप बायोलॉजी पढ़ रहे हो तो डायग्राम्स तो बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, तो वो सारी चीज़ें पढ़ते वक्त आपको ध्यान रखनी है। अपार्ट फ्रॉम एनसीईआरटी, एनसीईआरटी के अलावा बच्चा some best module like extra stuff which has been asked in NEET exam in the last few years. इसका क्या मतलब है मैं आपको ये बताता हूँ कि जैसे लोग कहते हैं कि बायोलॉजी के अंदर आपको सिर्फ नीट की किताब पढ़नी चाहिए, एनसीईआरटी पढ़ना चाहिए बायो के अंदर, but apart from the NCERT क्या आपके पास में कोई एक ऐसा शिक्षक है, एक ऐसा टीचर है जो आपको बायो के सारे डायग्राम्स के साथ उसको आ, उसके अंदर जितने भी पॉइंट्स होते हैं उसको फील करवा देता है, याद करवा देता है। तो वो टीचर के नोट्स अगर आपके पास है ना तो माशाल्लाह वो भी आपको कर लेना चाहिए, राइट। सम चैप्टर्स, कुछ चैप्टर्स ऐसे हैं जिसके अंदर डीप अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत है, समय समय पर उसका रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है। एंड एक और सबसे खास बात, कॉन्फिडेंस बहुत अच्छी बात है, ओवर कॉन्फिडेंस बहुत बेकार बात है। लोगों को लगता है कि बायोलॉजी के अंदर हम आसानी से मार्क्स लेकर के आ पाएंगे, 360 मार्क्स कोशिश यही रहती सबकी 360 तक पहुंचे, लेकिन जब आप कॉन्फिडेंस को बरकरार रखेंगे तभी, अगर आप ओवर कॉन्फिडेंस हुए तो गिर जाएंगे बच्चा लोग, इसलिए ओवर कॉन्फिडेंस मत रखना, समय समय पर रिवाइज भी चीज़ों को करते रहना, जो भी चैप्टर्स लग रहा है कि यार ऊपर नीचे थोड़ा बहुत है, मुझे उसे रिवाइज करते रहना है, ठीक है। So this is all about Subject wise study plan जो मैंने बताना था बच्चा, वो आपको बता दिया कि फिजिक्स में क्या अप्रोच होनी चाहिए, केमिस्ट्री में क्या अप्रोच होनी चाहिए और बायो में क्या अप्रोच होनी चाहिए। ऐसे समय समय पर आपके बड़े भाई ssp sir लगातार आपके सामने आते रहेंगे और ऐसे वीडियो से आपको मोटिवेट भी करते रहेंगे। इसके साथ साथ बच्चा लोग मैं बता दूं कि आपके लिए मैं लगातार पैरेलल में लाइव क्लासेस भी ले रहा हूँ, which is absolutely free on your platform SSP, इसी प्लेटफॉर्म पर यूट्यूब पर। और अब आने वाले समय में हम लोग वन शॉट डिटेल्ड वीडियो लेकर के आ रहे हैं। अभी तक first second third chapter concept wise concept wise हर एक दिन एक एक घंटे की क्लास लगी थी, लेकिन अब आने वाले समय में दो दो घंटे की क्लास भी हो सकती है। चैप्टर होगा मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म, ताकि आपका रिवीजन मंथ ऑफ मई 2023 से पहले दो से तीन बार हो जाए। तो इस प्लेटफॉर्म पर आप बने रहना, सब्सक्राइब कर लेना और प्रचंड बैच का हिस्सा जरूर बनना बच्चा लोग। उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना होगा, इसलिए मैंने यहाँ लिखा है be a part of SSPN family, right? So see you all in my next session. Till then, do whatever you want to do, man, but don't trouble your mom. Take care. Love you all. Jai Hind. Bye bye.